Welcome back to my YouTube channel Paper Hacker. आज के इस वीडियो में देखेंगे यूपी ऑल यूनिवर्सिटी के छात्र जो भी है, यूपी ऑल यूनिवर्सिटी की बात कर रहा हूँ, आप यूपी के किसी भी यूनिवर्सिटी से हैं, आपने इन क्वेश्चनों को याद कर लिया तो आपको फेल करने वाला आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर नहीं है, इस बात को याद रख लेना। आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल Paper Hacker को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए। ये bsc 3rd year वालों के लिए ये केमिस्ट्री का फ़र्स्ट पेपर है जिसे हम इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री कहते हैं। 2022 में आने वाले क्वेश्चन की बात कर रहा हूं, इससे एक भी क्वेश्चन बाहर मत याद करना और 85% प्लस लिख के ले लेना, 85% प्लस यहां से देखने को मिलेगा। आप चाहे कानपुर यूनिवर्सिटी से हो, आगरा यूनिवर्सिटी से हो, मेरठ यूनिवर्सिटी से हो, आगरा और बरेली यूनिवर्सिटी से हो, या फिर आप बनारस यूनिवर्सिटी से हो, प्रयागराज यूनिवर्सिटी से हो, जौनपुर यूनिवर्सिटी से हो, बल्ली यूनिवर्सिटी से हो, ठीक है, गोरखपुर यूनिवर्सिटी से हो, मतलब किसी भी यूनिवर्सिटी से हो, आप इन क्वेश्चन को अपने बुक, नोट्स, गेस पेपर जो भी है आपके पास में उस पर टिक लगा लो, एक भी क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा। मैं हर एक यूनिवर्सिटी, चाहे आप अयोध्या यूनिवर्सिटी से हो, मैं हर एक यूनिवर्सिटी के लिए जब पेपर होता है तो पूरा पेपर का रिव्यू करता हूं ताकि आपको दिखाता हूं, देखो भाई ये सच है, जो मैंने कहा वही क्वेश्चन आते हैं। और एग्जाम से दो दिन पहले मैं आपको हर यूनिवर्सिटी के लिए अलग से इंपोर्टेंट क्वेश्चन दूंगा, ठीक है, जो आपके पेपर में आते होंगे क्वेश्चन, केवल 10 क्वेश्चन दूंगा जो आपके पेपर में आते होंगे। तो सभी छात्रों से कहना चाहूंगा कि Paper Hacker यूट्यूब चैनल को अभी सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन को प्रेस कर दो ताकि जो भी नोटिफिकेशन मिले वो पूरा मिले। यदि आप बीएड की तैयारी कर रहे हैं एंट्रेंस एग्जाम की, तो भी लाइव क्लास चल रही है, उसको अटेंड करो बीएड के, क्योंकि आप अभी अपेयरिंग में हो और आप बड़े आराम से बीएड एंट्रेंस एग्जाम का फॉर्म भर सकते हो, ठीक है, और अपना तैयारी कर लो बीएड में। देखो ये तो आपका थर्ड ईयर हो ही जाएगा और बीएड में आप एडमिशन भी ले लोगे, आपका एक साल बर्बाद नहीं होगा, आप बीएड एंट्रेंस की तैयारी भी कर लो साथ में, ठीक है। <clears throat> अब देखो मैं आपको बता दूं क्या क्या आपको पढ़ के जाना है, ध्यान से देख लेंगे सभी लोग, ठीक है। देखो ये तो ये जो कॉमन है इसको मैं बता दूं, बैलेंस बॉन्ड थ्योरी, इसकी लिमिटेशन इतनी मोस्ट इंपोर्टेंट है कि आप शायद प्रीवियस ईयर को पेपर को उठा के देखोगे तो ये उससे भरा हुआ है, इन तीन थ्योरियों से। एक ये है, एक और है जिसको मैं नीचे बताऊंगा, जिसको एमओटी कहते हैं, एमओटी, ये थ्योरी एक नीचे और है उसको दिखाऊंगा। बैलेंस बॉन्ड थ्योरी को बीवीटी थ्योरी कहते हैं, इसकी लिमिटेशन मतलब कि सीमाओं के बारे में पूछेगा, इसको याद करके जाइए। क्रिस्टल फील्ड थ्योरी जिसे हम कहते हैं सीएफटी, इसको याद करके जाइए। एलएस युग्मन को याद करके जाइए, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इस क्वेश्चन को मैं छुड़वा रहा हूं, सभी यूनिवर्सिटी के लिए छुड़वा रहा हूं इस क्वेश्चन को, इस क्वेश्चन को मैं छुड़वा रहा हूं, ठीक है। देखो मैं वही चीज को बताऊंगा जो आपके पेपर पे आ रहा है, फालतू कुछ नहीं पढ़ाऊंगा और ना ही मेरा मकसद ही नहीं है Paper Hacker यूट्यूब चैनल का पढ़ाने का कि जो आपको फालतू कुछ पढ़ाए। मैं बोल रहा हूँ।
देखो कार्बन धात्विक यौगिक क्या होते हैं, इसको आप पढ़ के जाइए। कार्बन लिथियम यौगिक क्या होते हैं, उनकी बनाने की विधि को याद करके जाइए। कार्बन लिथियम यौगिक बनाने की विधि मोस्ट इंपोर्टेंट है। कार्बन धात्विक यौगिक <clears throat> उसके अंतर्गत आते हैं जिसे कार जिसे ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक बोलते हैं। ग्रिग्नार्ड अभिकर्मक को कार्बन धात्विक यौगिक बनाने की विधि वही आती है, उसको याद कर लीजिए। देखो न्यून इलेक्ट्रॉनिक यौगिक क्या होते हैं, आप इसको पढ़ के जाएंगे, मोस्ट important question है। और निकल टेट्रा कार्बो कार्बोनेट, इसको पढ़ो तो पढ़ लेना, इसको पढ़ लो एक बार, मोस्ट इंपोर्टेंट है क्योंकि कई बार पूछा जा चुका है, किसी ना किसी यूनिवर्सिटी में पूछ लेता है, तो इसलिए सारी यूनिवर्सिटी के लिए इंपॉर्टेंट है, आप पढ़ के जाएंगे। एक बार पढ़ लोगे तो बना बना के लिखाओगे, मेरा मतलब ये है पढ़ जरूर लेना अच्छी तरीके से, लेकिन एग्जाम से दो दिन पहले तो मैं आपको बता ही दूंगा कि आपके पेपर में क्या आ रहा है। लेकिन फिलहाल इन क्वेश्चनों को अभी से जो पढ़ना है वो ये क्वेश्चन पढ़ना है, ठीक है। <coughs> उसके बाद में देखो फास्फोजीन बनाने की विधि मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप पढ़ के जाएंगे। नाभिक स्नाही इलेक्ट्रॉन स्नाही अभिक्रिया दोनों को पढ़ के जाएंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। इन सभी के यदि आप नोट्स डाउनलोड करना चाहते हैं तो नोट्स का लिंक हमारी टेलीग्राम पर दे रखा है, Telegram channel पर आप वहां जाके डाउनलोड कर सकते हैं नोट्सों को। विषम इलेक्ट्रॉनिक अणु क्या होते हैं आप इसको याद करेंगे। चक्रीय वर्ण नियम को याद करेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है। क्यूरी ताप और निकल ताप बहुत ज्यादा पूछता है, क्यूरी ताप और निकल ताप को आप इसको पढ़ के जाएंगे। मैंने आपको ऊपर बताया था कि एमओटी थ्योरी बहुत ज्यादा पूछता है, जिसे मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल थ्योरी बोलते हैं, इसकी फुल फॉर्म होती है। और इस पे बॉन्ड ऑर्डर के लिए पूछता है कि इसका बॉन्ड ऑर्डर क्या होगा। तो बॉन्ड ऑर्डर जब भी निकालने की बात करता है तो आपसे ऑक्सीजन का पूछ लेता है, कार्बन डाइऑक्साइड का पूछ लेता है, कार्बन मोनोऑक्साइड का पूछ लेता है, या फिर नाइट्रोजन का पूछ लेता है। आप इन चारों के बारे में बॉन्ड ऑर्डर निकालने सीख लीजिए, क्योंकि ये क्वेश्चन जब भी पूछा जाता है तो लॉन्ग में पूछा जाता है और बहुत अच्छी तरीके से इस क्वेश्चन को आप एक्सप्लेन करके आइए, ठीक है। उसके बाद में कार्बन धात्विक यौगिक, देखो इसको मैंने ऊपर बता चुका हूं, तो इसको यहां देखिए, यहां बोला गया है टाइटेनियम के कार्बन धात्विक यौगिक बनाने की विधि। कार्बन धात्विक यौगिक जब ऊपर बनाना सीख जाओगे तो किसी का भी आ जाए, टाइटेनियम का आ जाए, मीथेन का आ जाए, कार्बन डाइऑक्साइड का जाए, मैग्नीशियम का आ जाए, सब बना दोगे, कोई दिक्कत नहीं है। आप ऊपर इसको बनाना सीख लो, यदि है आपके पास तो बना लेना, यदि नहीं है आपके पेपर में तो इसको छोड़ देना। मेरा मकसद वही है जो आपको बता रहा हूं कि आप अच्छे नंबर से पास हो। 85% दिलाने का जिम्मेदारी मेरी है, समझ रहे हैं, समझ रहे हैं, मतलब कि 85% दिलाने की जिम्मेदारी मेरी है, वो कोई फेल करने वाला नहीं है।
अब बस Paper Hacker यूट्यूब से अभी जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। उसके बाद में ये मोस्ट important question है, डी वन से लेकर डी नाइन तक के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास को याद करना। शैथिलीकरण क्या होता है आप इसको याद करेंगे, मोस्ट important question है। साथ ही साथ आता है एक एस, देखो एच एस ए भी बोलते हैं, पर टिप्पणी पूछ लेता है। इसका मतलब ये होता है मतलब hard and soft acid and base, ठीक है। इसमें आपको important question पूछता है कि आप इसको, ये जब भी पूछा जाता है तो ये लॉन्ग में पूछा जाता है, ठीक है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है लॉन्ग में, ठीक है। Hard and soft acid base पर टिप्पणी पूछता है और ये लॉन्ग में बनता है। बहुत important question है, इसको अच्छे तरीके से आप एक्सप्लेन करके जाइए, उसके याद करके जाइए, बहुत रट के जाना है इस क्वेश्चन को। साथ ही साथ ये क्वेश्चन आप देख रहे हैं इलेक्ट्रो, देखो स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज, ये बहुत ज्यादा पूछी जाती है और इसके लिए मैंने शॉर्ट में याद कराने के लिए, याद करने के लिए किया है, ठीक है। उसके बाद में आता है सिलिकॉन। सिलिकॉन बनाने की विधि को यहाँ पे याद करेंगे और सिलिकॉन के कितने टाइप होते हैं वो आप याद करेंगे, ठीक है। सिलिकॉन बनाने की विधि और सिलिकॉन के टाइप और स्पेक्ट्रोकेमिकल सीरीज के बारे में आप याद करेंगे, ठीक है। उसके बाद में आता है एक क्वेश्चन, देखो किसी किसी यूनिवर्सिटी में कभी-कभी क्या होता है कि गॉय विधि द्वारा चुंबकीय प्रवृत्ति का मापन पूछ लेता है और कभी-कभी फैराडे विधि द्वारा पूछेगा, इन दो में से एक ही, ठीक है। लेकिन आप इन दोनों को याद करके जाइए क्योंकि ये ऑल यूपी के यूनिवर्सिटी के लिए दे रहा हूं, मोस्ट important question है। ऑल यूपी, बिहार और उत्तराखंड के यूनिवर्सिटी छात्रों के लिए यही है, इससे बाहर कुछ नहीं जाएगा। आप अपने गोस्ट पेपर नोट्स में टिक लगा लो, कुछ आपको फेल करने वाला कोई पैदा नहीं है आपके यूनिवर्सिटी के अंदर, समझ रहे हो। और देखो धातु कार्बनिल क्या होती है इसको आप याद कर लीजिए, और मैग्नीज के कार क्या होते हैं आप इसको याद कर लीजिए। अकार्बनिक रबड़ को याद करो, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इनऑर्गेनिक रबड़ जिसे बोलते हैं, इसको अच्छे तरीके से रट लेना, ठीक है। ये अक्रिय गैस नियम क्या होता है, जिसे हम देखो 18 इलेक्ट्रॉन रूल भी बोलते हैं, जिसे हम ई ए एन के नियम की सीमाएँ वगैरह, जिसके ये फुल मतलब पूरा जो क्वेश्चन आता है वो लॉन्ग में आता है एक साथ, ई एन ए के नियम, 18 इलेक्ट्रॉन रूल, ठीक है, ये पूरा पूछ लेता है, अच्छे तरीके से याद करके जाइए। हीमोग्लोबिन की संरचना को आप याद करके जाएंगे, हीमोग्लोबिन की संरचना मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ेंगे, ठीक है। उसके बाद में आयरन कार्बोनिल्स बनाने की विधि और उनके गुण के बारे में देख के जाएंगे, ये क्वेश्चन इंपोर्टेंट है। उसके बाद में नीचे जाएंगे और देखो एस एन वन और एस एन टू में अंतर आप याद करेंगे। चुंबकीय आघूर्ण किस प्रकार से आयोजित इलेक्ट्रॉन से संबंधित होता है, ये आपसे क्वेश्चन बनता है। अम्ल वर्षा के बारे में याद करके जाएंगे। विटामिन के बारे में, आल विटामिन के बारे में आप याद करके जाएंगे, उस पर टिप्पणी पूछता है।
रेखीय फास्फोनाइट्रोजिकल हैलाइड जो होते हैं उसके बारे में आप याद करके जाएंगे। आयोडीन, फास्फोरस, निक्लोराइड और क्लोराइड, वो क्लोरीनियम, इन पर आपको क्लोरीन और क्लोरीन जो आता है इस पर टिप्पणी पूछता है, और ये जो चारों एक साथ पूछेगा तो ये लॉन्ग में बनता है। संक्रमणों को याद करके जाएंगे। हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, जैसे कि आप थर्ड ईयर में हैं तो आपको छह प्रकार के हाइब्रिडाइजेशन को याद करना है, S P, S P two, S P three, S P D two और डी वन, ये सारे छह प्रकार के हाइब्रिडाइजेशन होते हैं, उस सबको आप याद करके जाएंगे। उसके बाद में डी ब्रोगली तरंग समीकरण के बारे में आप याद करके जाएंगे, ये क्वेश्चन मोस्ट इंपोर्टेंट है। हुंड का रूल को याद करके जाएंगे, हाइड्रोजन बॉन्ड को याद करके जाएंगे, यदि आपके गेस्ट पेपर में है तो पढ़ लेना, और ऑफबाउ के नियम को और पॉली के नियम को आप याद करके जाएंगे, ठीक है। किसी किसी यूनिवर्सिटी में पॉली ऑफबाउ का नियम दोनों पूछ लेता है, आप अच्छी तरीके से याद करके जाइए। और डीडी संकरण जो होता है उसको आप पढ़ लेंगे, मैं ऊपर बता चुका हूं, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है, मोस्ट पे याद करना, बॉन्ड एनर्जी देखने की जरूरत नहीं है। ये थे इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के अंदर आपको ये क्वेश्चन याद करना है, इससे ज्यादा कुछ और मत पढ़िएगा। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको फेल करने वाला कोई नहीं है आपके यूनिवर्सिटी, आप इतना तैयारी कर लेते हैं, काफी दिन है आपके पेपर के लिए, तैयारी अच्छी तरीके से करिए। और बाकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री का हम पेपर बहुत जल्दी अपलोड कर देंगे, आप चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना। और हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और भी वीडियो है जो फिजिक्स, केमिस्ट्री, जूलॉजी सबकी हमने अपलोड कर रखी है, जाके देख सकते हैं। Thank you for watching this video, bye bye.